अल्मोड़ा में राज्यसभा सांसद प्रदीप टम्टा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया और इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश में BJP सरकार का कार्यकाल पूरे तरीके से विफल रहा है। उन्होंने कहा कि BJP ने जनता के साथ छलावा किया है, जिस वजह से जनता ने अब परिवर्तन का मन बना लिया है। आगामी विधानसभा चुनावों में जनता कांग्रेस की सरकार बनाएगी और राज्यसभा सांसद ने यह भी कहा कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो गैरसैंण की स्थायी राजधानी बनाई जाएंगी और चुनावी घोषणा पत्र के मुताबिक युवाओं को रोजगार भी दिया जाएगा।
राज्य की जनता ने परिवर्तन का मन बना लिया है। 22 में कांग्रेस पूरी तरह से आएगी और हताशा निराशा BJP दिख रही है। आज मैं मुख्यमंत्री का बयान पढ़ रहा था, बाईस हजार पर जब वो जाने वाले हैं, कोई समय नहीं रह गया। दिसंबर, नवंबर, दिसंबर में कभी भी आचार संहिता लग सकती है। वो बाईस हज़ार नौकरियों की बात कर रहे हैं। मेरा मुख्यमंत्री से एक और भारतीय जनता पार्टी सीधा सा सवाल है, ये बाईस हज़ार पाँच सालों में राज्य के अंदर ये बाईस हज़ार जो पद खाली पड़े रहे, इसका मतलब बाईस हज़ार नौजवान, बाईस हज़ार परिवार, आखिर इसके लिए दोषी कौन है कि इस जो इस राज्य के नौजवानों को सपनों को जिन्होंने चकनाचूर किया है, मारा, आखिर तभी तो बाईस हज़ार पर अचानक।